हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम लोग बाहर आए हैं, मेरी कार में हम लोग वीडियो बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग apple carplay का आज रिव्यू करने वाले हैं। क्या कुछ इसमें फीचर्स आपको देखने मिलते हैं, apple carplay की कन्वीनियंस क्या है, कनेक्टिविटी या कनेक्शन कैसे आप कर सकते हो वायर्ड या वायरलेस तरीके से, और क्या आपको फ्यूचर में जब आप कार लेते हो या फिर आफ्टर मार्केट में इंफोटेनमेंट सिस्टम आपके कार में आप लगा रहे हो तो क्या आपको Apple CarPlay enabled system लगाना चाहिए या नहीं चाहिए, या फिर उस मॉडल के लिए जाना चाहिए या नहीं चाहिए जिसमें आपको apple carplay देखने मिलता है। तो आइए सारी चीज़ें चेकआउट करेंगे हम। ओके गाइस, तो अपना ये फोक्सवैगन का जो सिस्टम आता है टाइगुन के अंदर मेरे वो है, जिसके अंदर एंड्रॉइड ऑटो, apple carplay दोनों है। यहाँ पे पहले इसका इंटरफेस देख लो, तो यहाँ पे ये कार का जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो सब दिखाएगा। यहाँ पे since start, since refuel, long term, कितना फ्यूल कंजम्पशन है, क्या है। बट हम लोग ये देखने नहीं आए, इसके अंदर जो है और भी जो एप्लीकेशन वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पे देखने आए हैं apple carplay को। तो apple carplay में क्या कुछ फीचर्स है वो देखने के लिए सबसे पहले बता देता हूँ कि कनेक्शन जो है यहाँ पे वायरलेस और वायर्ड दो तरीके हैं। मेरा iPhone है, ये वायरलेसली इसके साथ कनेक्टेड है, वायर्ड मेथड से भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे कनेक्ट Phone पे मैं जब चला जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आता है कि apple carplay android auto में मैं डिवाइसेस कनेक्ट करके रख सकता हूँ, और कितने हैं तो तीन मैंने कनेक्ट करके रखा है, दो और डिवाइसेस मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ और मैं इनको डिलीट भी कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो अपना iPhone 13 प्रो है वो यहाँ पे कनेक्टेड है, तो apple carplay में इसके चले जाते हैं हम। और ये apple carplay आ गया और ये इसका मेन जो है इंटरफेस है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल अपने iPhone के जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे आपको नजर आएंगे, और साथ साथ जो है iPhone को भी आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। तो अब यहाँ पे क्या है, आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए, इसलिए जो iPhone का स्क्रीन है आपके कार के इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के ऊपर मिरर हो चुका है। तो यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन देख लेते हैं। सबसे पहला Phone है, Phone के अंदर आपके फेवरेट कॉन्टैक्ट, रिसेंट और कॉन्टैक्ट लिस्ट, कीपैड सब कुछ आपको मिल जाएगा। वॉइस असिस्टेंट के जरिए से भी, सीरी के जरिए से भी आप यहाँ पे Phone लगवा सकते हैं, कोई इशू इसके अंदर आपको नहीं आएगा। कॉल अगर आपको आता है तो इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने मिलता है, चाहे वो व्हाट्सएप का कॉल हो चाहे वो रेगुलर आपका कॉल हो। फिर से यहाँ पे आपको मेन मेन्यू में आना है तो ये बटन को टैप करना है और मेन मेन्यू में आपको आ जाना है। अब यहाँ पे अगला ऑप्शन है म्यूजिक का। म्यूजिक के अंदर आपकी एप्पल म्यूजिक की पूरी लाइब्रेरी, रेडियो वगैरह आपको देखने मिलेगा। सेम चीज यहाँ पे आपको now playing में भी देखने मिलेगी, आप जो भी प्ले कर रहे हो यहाँ पे आपको वो नजर आ जाएगा। साथ ही आपको यहाँ पे आपके मैसेजेस का ऑप्शन आता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे मैसेजेस है, और ये जो मैसेजेस है जब भी कोई नया मैसेज आता है आप उसको सेट कर सकते हो कि रीड करके आपको सुनाए, या सिंपली यहाँ पे अगर मैं मैसेज टाइप करूँ देखिए मैसेज मुझे दिखाएगा नहीं, यहाँ पे रीड करना जो है शुरू कर देगा Message, और मैं अगर स्टॉप करने तो मैं सीरी को बोल सकता हूँ स्टॉप करेंगे।
Teats Quick send order packed. Hi Nabeel, your program.
तो ये कंप्लीटली जो है आपको डिस्ट्रैक्शन फ्री एक इंटरफेस देता है ताकि आप बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट ना हो कार चलाने के टाइम पे। इसके बाद आपको यहाँ पे ये फोक्सवैगन लिखा दिख रहा है, अगर मैं इस पे टैप करूँ तो जो मेन स्क्रीन है हमारी उस पर ये चला जाता है। तो अगर मुझे वहां पे जाना है, कार की इन्फॉर्मेशन देखना है तो वो देख सकता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पॉडकास्ट वाला एप्लीकेशन आ गया, ऑडियो बुक्स आ गए, और उसके बाद यहाँ पे हमारा कैलेंडर आ जाता है, फिर सेटिंग्स आती है, गूगल मैप्स को भी आप एक्सेस कर सकते हो, तो प्रॉपर पूरा गूगल मैप्स जो है आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। फिर उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट टीम्स मेरे Phone में इंस्टॉल्ड है इसलिए यहाँ भी आ गया। फिर टेलीग्राम एप्लीकेशन में यहाँ पे यूज कर सकता हूँ, वेबएक्स मीट भी यूज कर सकता हूँ और व्हाट्सएप भी यूज करता हूँ। व्हाट्सएप अगर मैं ओपन करूँ तो यहाँ पे मुझे सीरी है ये पूछेगी कि आपको मैसेज भेजना है या फिर आपको कॉल करना है किसी को, तो व्हाट्सएप कॉल्स भी यहाँ से मैं कर सकता हूँ।
Do you want to send a message?
कोई नया मैसेज आएगा व्हाट्सएप का, if I want it to read it out to me, वो भी करके बता देगा। आप सेटिंग्स में क्या कुछ है देख लेते हैं। तो यहाँ पे ड्राइविंग फोकस आप सेट कर सकते हो। जब भी आपका Phone कनेक्ट हो जाएगा इसके साथ ड्राइविंग फोकस एक्टिवेट हो जाएगा। अपीयरेंस आपको डार्क चाहिए या लाइट चाहिए वो सेट कर सकते हो। वॉलपेपर्स के ऑप्शन है तो यहाँ पे देख सकते हैं आप इतने सारे ये वॉलपेपर्स है, इसमें से कोई भी आपको सिलेक्ट करना है तो कर सकते हैं। सीरी एंड सजेशंस का ऑप्शन है जिसके अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको सजेशन चाहिए, डैशबोर्ड में नहीं चाहिए वो भी देख सकते हैं आप। और ऑटोमेटिकली सेंड मैसेज का ऑप्शन है तो वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। आपको चाहे तो कंफर्म करके भी मैसेज सीरी सेंड कर सकती है। उसके बाद एल्बम आर्ट जो है आपको शो करना है नहीं करना है वो सेट कर सकते हैं, क्योंकि कुछ कुछ म्यूजिक एल्बम जो है उसका एल्बम आर्ट अच्छा नहीं होता, गंदा होता है, कार में आप दूसरे लोगों को नहीं दिखाना चाहते तो इसको सिंपली यहाँ से आप ऑफ भी कर सकते हो। उसके बाद जो यहाँ पे इंटरफेस है हमारा उसमें हम देख ले तो यहाँ पे तो अपने जो स्टैंडर्ड फीचर्स जो आप इंफोटेनमेंट सिस्टम रहेगा उसके यहाँ पे आपको देखने मिल जाएंगे। लेकिन राइट हैंड साइड पे अगर आप देखेंगे तो ये Apple CarPlay वाला डिस्प्ले का ही एक पेन है जहाँ पे आपको क्विक सेटिंग्स मिलेंगे। जो भी आपने रिसेंट एप्लीकेशन यूज किए हैं वो यहाँ पे आपको नजर आ जाएंगे, जैसे मैंने सेटिंग्स, म्यूजिक और गूगल मैप्स यूज किया था। और यहाँ पे हमारा जो बैटरी परसेंटेज है Phone का वो नजर आएगा। साथ ही यहाँ पे जो नेटवर्क का सिग्नल है हमारा जियो का एलटीई वो यहाँ पे हमको देखने मिल रहा है और यहाँ पे हमको टाइम देखने मिलता है। यहाँ पे अगर मैं इस साइड पे आपको लेके जाऊँ तो यहाँ पे कुछ विजिट्स आपको देखने मिलते हैं, जैसे यहाँ पे जो आपका एप्पल मैप्स है उसका एक विजिट आ जाएगा, आपकी फेवरेट लोकेशन का आ जाएगा और नाउ प्लेइंग का जो ऑप्शन है म्यूजिक का वो आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। तो ये बेसिक चीज है जो आप कार में यूज करते हो, नेविगेशन, म्यूजिक और आपका जो होम का रहता है, तो यहाँ पे ये सारी चीजें आपको देखने मिल जाएगी। अगर आपको यूट्यूब वीडियो प्ले करते हो तो यहाँ पे यूट्यूब वीडियो आपके Phone पे ही प्ले होगी, इस सिस्टम पे प्ले नहीं होगी, क्योंकि ये आपको बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्शन फ्री इंटरफेस देने के लिए डिजाइंड है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको प्ले करूँ
91% तो आपके साथ धोखा भी हो सकता है। सेकंड हैंड iPhone लेने के टाइम पे एक्चुअल में बैटरी किस तरीके से चेक की जाए।
तो ये जो आपने ऑडियो सुनी, वीडियो यहाँ चल रही थी ऑडियो, लेकिन मेरे कार के स्पीकर्स के जरिए से राउट हो रही है Apple CarPlay के जरिए से। और वायरलेस Apple CarPlay या वायर्ड Apple CarPlay में फर्क ये है कि जिसमें वायरलेस होगा उसमें वायर्ड का ऑप्शन तो आपको देखने मिलेगा ही, लेकिन वायरलेस वाले में बेनिफिट ये होता है कि आपका Phone आप कहीं पे भी रख सकते हो। तो मेरे कार के अंदर जो है वायरलेस चार्जिंग पैड दिया यहाँ पे, तो उस पर मैं अपने Phone को ड्रॉप कर सकता हूँ, Phone भी चार्ज होते रहेगा और वायरलेस कारप्ले भी मेरा चलता रहेगा। मेरे को थोड़ा गाड़ी से बाहर निकलना है तब भी वो डिस्कनेक्ट यहाँ पे नहीं होगा। और वायर्ड में ऐसा होता है कि वायर को हमेशा आपको कनेक्ट करके रखना होता है, और जिसमें वायरलेस होता है उसमें वायर्ड का भी ऑप्शन आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे अगर मैं वायर्ड तरीके से इसको कनेक्ट करूँ तो ये मेरा Phone चार्ज भी करेगा, एज वेल एज यहाँ पे मेरे Phone का डिस्प्ले वो मिरर भी हो जाएगा, मतलब जो कारप्ले के जरिए से। अब इसमें एक नेगेटिव पॉइंट ये हो सकता है कि आपको Phone को चार्ज नहीं करना, आपका Phone हंड्रेड परसेंट चार्ज है और बहुत ज्यादा हीट है, धूप है, उस टाइम पे अननेसेसरी आपका Phone जो है चार्ज होते रहेगा अगर आपको कारप्ले यूज करना है तो। तो मेरा बोलना यही है आपको, अगर आप कारप्ले वाली कार ले रहे हो या आफ्टर मार्केट में कोई Apple CarPlay का सिस्टम आप लगवा रहे हो अपने कार के अंदर, तो make sure that it is wireless. तो ये था गाइस हमारा Apple CarPlay का रिव्यू। आपको सारी चीजें मैंने बता दिया कि इसमें क्या कुछ फीचर्स आते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.